सो हेलो गाइज़, कैसे हो आप सब? I hope आप लोग अच्छे होंगे। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि हम अपने फ़ोन को Reset या फॉर्मेट करने के बाद Deleted data को कैसे दोबारा वापस ला सकते हैं। क्योंकि गाइस आप में से काफ़ी सारे लोग ये कमेंट करते हो कि हमने अपने फ़ोन को Reset कर दिया है, फॉर्मेट कर दिया है और हमारे फ़ोन का जो डेटा है वो डिलीट हो चुका है। इस तरह के काफ़ी सारे कॉमेंट, काफ़ी सारे मैसेज मुझे मिलते रहते हैं। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम इसी पे बात करने वाले हैं कि कैसे हम फॉर्मेट या Reset करने के बाद अपने Deleted data को दोबारा वापस ला सकते हैं। गाइस वीडियो आज का काफी इंटरेस्टिंग है, तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि आखिर वो कौन से मोड हैं, कौन से तरीके हैं जिनसे हम Deleted data को दोबारा वापस ला सकते हैं। गाइस मैं आपको एक लाइन में बता दूं कि अगर आप अपने डेटा का बैकअप क्रिएट नहीं करते हो, Data Backup नहीं लेते हो, तो दोस्तों आपका जो डेटा है अगर डिलीट हो जाता है तो उसको आप कभी भी दोबारा वापस नहीं ला पाओगे। गाइज दोबारा वापस लाने के लिए काफी सारे सॉफ्टवेयर होते हैं जो कि पेड होते हैं, ठीक है, काफी कॉस्टली होते हैं। अगर आप उनको यूज करोगे, उनसे आप Deleted data को रिकवर कर सकते हो। अगर आप प्ले स्टोर पे सर्च करके कोई दूसरा एप्लीकेशन इंस्टॉल कर लोगे और आप सोचोगे कि आपकी जो फोटोज हैं, जो डिलीटेड फोटोज हैं, वीडियोज हैं, एप्लीकेशन से आप उनको दोबारा वापस ला सकते हो, तो दोस्तों ये पॉसिबल नहीं है, ठीक है। अगर आपने अपने फ़ोन को Reset कर दिया है, फॉर्मेट कर दिया है, आ, इसके बाद अगर आप कोई दूसरे एप्लीकेशन से अपने Deleted data को दोबारा वापस लाना चाहते हो तो दोस्तों ये पॉसिबल नहीं है, ठीक है। गाइज सिर्फ एक ही तरीका है कि अगर आप डेटा का बैकअप क्रिएट करते हो, डेटा का बैकअप लेते हो, तभी आप अपने Deleted data को दोबारा वापस ला सकते हो। तो दोस्तों आज के वीडियो में आपको पूरा डिटेल में बताने वाला हूं कि कैसे आप डेटा का बैकअप क्रिएट कर सकते हो फोन को Reset या फॉर्मेट करने से पहले। क्योंकि गाइज काफी सारे लोग ऐसा करते हैं कि वो डायरेक्टली फोन को Reset कर देते हैं, फॉर्मेट कर देते हैं और अपने डेटा का बैकअप क्रिएट नहीं करते हैं। और जब फोन को फॉर्मेट कर देते हैं तो उसके साथ में उनके फोन का जो डेटा होता है, फोटो, वीडियो, आडियो, डॉक्यूमेंट और व्हाट्सएप का डेटा, सब कुछ डिलीट हो जाता है। दोस्तों हमारे फोन में काफी सारे ऐसे एप्लीकेशन होते हैं जिनको आप यूज करके अपने डेटा का बैकअप क्रिएट कर सकते हो। सबसे पहले नंबर पे आता है फोटो एप्लीकेशन। गाइज हमारे फोन में एक एप्लीकेशन होता है जिसका नाम है फोटो, गूगल का ऑफिशियल एप्लीकेशन है। इसको आप यूज करके अपने फोटो और वीडियो का बैकअप आप क्रिएट कर सकते हो। और गाइज लाइफ टाइम तक के लिए आप फोटो एप्लीकेशन में अपने फोटो और वीडियो को सेव कर सकते हो। गाइज इसका एक फायदा है कि अगर आप अपने फोन को Reset कर दोगे, फॉर्मेट कर दोगे, उसके बाद गाइज जब आप फोटो एप्लीकेशन में अपने जीमेल आईडी को लॉगिन करोगे तो आप बहुत ही आसानी से अपने फोटो और वीडियो को रिकवर कर सकते हो, दोबारा वापस ला सकते हो। इसके बाद गाइज दूसरे नंबर पे जो एप्लीकेशन है उसका नाम है Google drive. Guys Google drive में आप सब कुछ सेव कर सकते हो। गूगल ड्राइव में आप फोटो को अपलोड कर सकते हो, वीडियो को अपलोड कर सकते हो, कॉन्टैक्ट नंबर को अपलोड कर सकते हो, डॉक्यूमेंट को अपलोड कर सकते हो। और गाइज जब आप एक बार गूगल ड्राइव में इन सब चीजों को अपलोड कर दोगे तो आप जब अपने फोन को Reset कर दोगे, फॉर्मेट कर दोगे, तो दोस्तों आप बहुत ही आसानी से अपने डेटा को दोबारा वापस ला सकते हो, डेटा को दोबारा से डाउनलोड कर सकते हो।
इसके बाद गाइस काफी सारे लोगों के कॉन्टैक्ट नंबर डिलीट हो जाते हैं। गाइस कॉन्टैक्ट नंबर के लिए मैं आपको बता दूं कि इसके लिए आपको जीमेल का यूज करना होगा। आपको अपने सारे कॉन्टैक्ट नंबर को जीमेल आईडी पे अपलोड करना होगा। और दोस्तों जब आप कॉन्टैक्ट नंबर को जीमेल पे अपलोड कर दोगे तो ये लाइफ टाइम तक के लिए सेव हो जाएगा। अगर आप अपने जीमेल आईडी को किसी नए फोन में लॉगिन भी करोगे तो आपका जो कॉन्टैक्ट नंबर है नए वाले फोन में ऑटोमेटिक आ जाएंगे, ठीक है। इसके बाद गाइस अब बात आती है कि हम व्हाट्सएप का डेटा बैकअप क्रिएट कैसे करें। तो दोस्तों इस पे भी मैंने वीडियो बनाया हुआ है कि कैसे आपको व्हाट्सएप का डेटा बैकअप क्रिएट करना है, ठीक है। तो चलिए मैं आपको थोड़ा सा फास्ट ट्रैक पे जल्दी जल्दी आपको बता देता हूं कि कैसे इन सब एप्लीकेशन को आपको यूज करना है, कैसे आपको डेटा बैकअप क्रिएट करना है। और गाइस मैं आपको बता दूं कि इन पे मैंने डिटेल वीडियो भी बनाया है, ठीक है। मैं डिस्क्रिप्शन में वीडियो का लिंक दे दूंगा, क्योंकि गाइस अगर मैं आपको डिटेल में बताने जाऊंगा कि कैसे आपको फोटो एप्लीकेशन को यूज करना है, Google drive को आपको कैसे यूज करना है, कॉन्टैक्ट नंबर को आपको कैसे जीमेल पे अपलोड करना है, तो जो वीडियो है ये काफी ज्यादा लंबा हो जाएगा, करीब 40 से 45 मिनट का वीडियो हो जाएगा। तो इन सब पे मैंने अलग अलग वीडियो बना रखा है और डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दूंगा, आप लिंक पे क्लिक करके वीडियो को देख लेना, पूरा डिटेल में मैंने बताया, ठीक है। अब चलिए मैं आपको थोड़ा फास्ट ट्रैक पे आपको बता देता हूं कि कैसे आपको डेटा का बैकअप क्रिएट करना है। तो दोस्तों मैं आपसे एक और चीज बोलना चाहूंगा कि आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ये जरूर बताना कि आप किस कंपनी का फोन यूज करते हो, जिससे गाइज मुझे ये पता चलेगा कि जो मेरे व्यूवर्स हैं वो किस कंपनी का फोन सबसे ज्यादा यूज करते हैं, जिससे मैं उस फोन से रिलेटेड आपको ज्यादा से ज्यादा वीडियो दे पाऊं, ठीक है। तो चलिए फोन के होम स्क्रीन पे चलते हैं। तो दोस्तों हम आ गए फोन को होम स्क्रीन पे, ठीक है। अब चलिए मैं आपको बताता हूं कि कैसे आपको डेटा का बैकअप क्रिएट करना है। सबसे पहले मैं आपको फोटो एप्लीकेशन के बारे में बताता हूं कि कैसे आपको फोटो एप्लीकेशन में डेटा का बैकअप क्रिएट करना है। गाइस जो फोटो एप्लीकेशन है ये सभी फोनों में होता है, चाहे आप किसी भी कंपनी का फोन यूज करते हो, Oppo, Vivo, Realme, Redmi, Samsung, सभी फोनों में आपको फोटो एप्लीकेशन मिल जाएगा। इसको आपको अलग से इंस्टॉल नहीं करना पड़ेगा। जब आप एप्लीकेशन को ओपन करोगे तो कुछ इस तरह का इंटरफेस मिलेगा और आपके गैलरी के जितने भी फोटोज हैं आपको यहाँ पे शो हो जाएंगे, ठीक है। अब गाइज आपको सिंपली यहाँ पे लाइब्रेरी पे क्लिक करना होगा और आपके जो फोटोज हैं आपको यहाँ पे फोल्डर वाइज मिल जाएंगे। सिंपली आपको उस फोटो को ओपन करना है जिसका आप डेटा बैकअप क्रिएट करना चाहते हो, ठीक है। मान लीजिए कि हमें इस वाले फोटो का डेटा बैकअप क्रिएट करना है। इसके बाद आपको यहाँ पे फोटो को ओपन करना है और आपको यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक करना है। आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाएगा बैकअप नाउ का, आपको इस पे क्लिक करके फोटो का बैकअप क्रिएट कर लेना है, ठीक है। गाइज ये वाला जो हमारा फोटो है ये गूगल फोटो में अपलोड हो चुका है, ठीक है। लाइफ टाइम तक के लिए ये सेव हो चुका है। अगर हम अपने फोन को फॉर्मेट कर देंगे, Reset कर देंगे, गाइज Reset फॉर्मेट करने के बाद हम अपने फोटो को दोबारा बहुत ही आसानी से वापस ला सकते हैं, ठीक है। इस तरह गाइज आपको अपने फोटो और वीडियो को फोटो एप्लीकेशन में अपलोड करना होगा, ठीक है। अब गाइज काफी सारे लोग ये बोलेंगे कि हम सेलेक्ट ऑल करके एक साथ कैसे बैकअप क्रिएट करें, ठीक है। तो सिंपली गाइज आप यहाँ पे इस तरह सेलेक्ट ऑल भी करके फोटो का बैकअप क्रिएट कर सकते हो, ठीक है। अब गाइज अगर आप पूरे गैलरी का बैकअप क्रिएट करना चाहते हो तो इसके लिए आपको एक अलग ऑप्शन सेलेक्ट करना होगा, ठीक है। सिंपली आपको यहाँ पे प्रोफाइल पे क्लिक करना होगा अब आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा टर्न ऑन बैकअप का, आपको इस पे क्लिक करना होगा और गाइस आपके जितने भी फोटोज हैं वो ऑटोमेटिक गूगल फोटो में अपलोड हो जाएंगे। और जब एक बार आपके फोटो अपलोड हो जाएंगे, चाहे आप फोन को फॉर्मेट कर दो, चाहे Reset कर दो, चाहे फोन को चेंज कर दो, जब भी आप अपने जीमेल आईडी को किसी नए फोन में लॉगिन करोगे तो दोस्तों आपके जो फोटोज हैं उस फोन में बहुत ही आसानी से दोबारा से वापस आ जाएंगे। गाइज जो फोटो एप्लीकेशन है काफी यूजफुल एप्लीकेशन है। अगर दोस्तों आप इस पे डिटेल वीडियो चाहते हो तो दोस्तों इस पे मैंने वीडियो बना रखा है, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दूंगा, आप लिंक पे क्लिक करके उस वीडियो को देखिए, कैसे डाउनलोड करना है, कैसे अपलोड करना है, सब कुछ मैंने डिटेल में बताया, ठीक है। अब इसके बाद गाइस चलिए मैं आपको Google drive के बारे में बताता हूं। सिंपली आपको Google drive को ओपन करना होगा, ठीक है। Google drive भी सभी फोनों में होता है। सिंपली आपको Google drive को ओपन करना है। जब आप Google drive को ओपन करोगे तो कुछ इस तरह का इंटरफेस मिलेगा। आप यहाँ पे देख सकते हो मैंने फोल्डर क्रिएट कर रखा है। फोल्डर क्रिएट करने के बाद यहाँ पे फोटो को अपलोड कर रखा है। इस तरह आपको फोल्डर को क्रिएट करना है और अपने फोटो, वीडियो, डॉक्यूमेंट, आइडियो, जो भी चीज आप अपलोड करना चाहते हो इस तरह अपलोड कर सकते हो, ठीक है। सिंपली आपको यहाँ पे प्लस पे क्लिक करना होगा और यहाँ पे आपको काफी सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। आपको फोल्डर पे क्लिक करके नया फोल्डर बना लेना है। अगर आप फोटो अपलोड करते हो तो फोटो के नाम से बना सकते हो, वीडियो अपलोड कर रहे हो तो वीडियो बना सकते हो, अगर आप डॉक्यूमेंट अपलोड कर रहे हो तो डॉक्यूमेंट के नाम से फोल्डर बना सकते हो। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। जैसे इसका नाम हम रख देते हैं फोटो। अब आपको यहाँ पे क्रिएट पे क्लिक करना होगा और हमारा जो फोल्डर है वो क्रिएट हो चुका है, ठीक है। आप यहाँ पे देख सकते हो। अब हम फोल्डर को ओपन करते हैं। अब आपको अपना डेटा इसमें अपलोड करना होगा। सिंपली आपको यहाँ पे प्लस पे क्लिक करना होगा। अब गाइस आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा अपलोड का, आपको इस पे क्लिक करना है। अब गाइस आपके फोन की जो गैलरी है वो ओपन हो जाएगी, फाइल मैनेजर ओपन हो जाएगा। यहां से आपको उस चीज को सेलेक्ट करना है जिसको आप अपलोड करना चाहते हो, ठीक है। यहां से आप डॉक्यूमेंट को अपलोड कर सकते हो, फोटो को, वीडियो को, जो भी चीजें आप अपलोड करना चाहते हो आपको सिंपली उसको सेलेक्ट करना होगा और आपका जो डेटा बैकअप है वो क्रिएट हो जाएगा, ठीक है। इस तरह गाइस आप Google drive को भी यूज कर सकते हो। इस पे भी मैंने डिटेल वीडियो बना रखा है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप लिंक पे क्लिक करके देख सकते हो, ठीक है। अब दोस्तों बात आती है कि हम अपने कॉन्टैक्ट नंबर का बैकअप कैसे क्रिएट करें, कैसे हम जीमेल पे सेव करें। तो दोस्तों इस पे भी मैंने डिटेल वीडियो बना रखा है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप लिंक पे क्लिक करके देख सकते हो वीडियो को। दोस्तों उस वीडियो में मैंने पूरा डिटेल में बता रखा है कि कैसे आपको अपने कॉन्टैक्ट नंबर को जीमेल पे सेव करना है या आपके जो कॉन्टैक्ट नंबर वो फोन में है, सिम कार्ड में है, कैसे आप उसको जीमेल में ट्रांसफर कर सकते हो, पूरा डिटेल में मैंने बता रखा है, ठीक है। अब गाइस चलिए मैं आपको बताता हूं कि कैसे आपको व्हाट्सएप का डेटा बैकअप क्रिएट करना है। सिंपली आपको व्हाट्सएप को ओपन करना है। व्हाट्सएप को ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक करना है और सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद आपको यहाँ पे चैट्स पे क्लिक करना है। इसके बाद गाइस आपको यहाँ पे नीचे एक ऑप्शन मिलेगा Chat Backup का, आपको इस पे क्लिक करके इसको ओपन करना होगा। और गाइस आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल जाएगा Chat Backup का।
गाइज आप इस पे क्लिक करके अपने व्हाट्सएप के डेटा का बैकअप क्रिएट कर सकते हो। दोस्तों इस पे भी मैंने पूरा डिटेल वीडियो बना रखा है, ठीक है, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया, आप लिंक पे क्लिक करके देख सकते हो। उसमें मैंने पूरा डिटेल में बताया कि कैसे आपको बैकअप को क्रिएट करना है और फोन को Reset या फॉर्मेट करने के बाद कैसे आपको डेटा को रिस्टोर करना है, दोबारा कैसे आपको वापस लाना है। क्योंकि गाइस हम बैकअप तो क्रिएट कर लेते हैं, जब हम व्हाट्सएप में रजिस्ट्रेशन करते हैं तो हम रिस्टोर नहीं कर पाते हैं, ठीक है। पूरा डिटेल में बताया है, आप वीडियो को देख के उसको आप फॉलो करके अपने डेटा को दोबारा वापस ला सकते हो। अब दोस्तों चलिए मैं आपको फोन के एक इंपॉर्टेंट सेटिंग के बारे में बताता हूं, ठीक है। सिंपली आपको अपने फोन के सेटिंग में जाना होगा। अब दोस्तों आपको यहां पे सर्च करना है बैकअप एंड रिस्टोर, ठीक है। और गाइस आपको यहां पे मिल जाएगा बैकअप एंड रिस्टोर, आपको सिंपली इस पे क्लिक करके इसको ओपन करना होगा। आपको यहां पे दो ऑप्शन मिलेंगे, मोबाइल डिवाइस, कंप्यूटर। आपको सिंपली यहां पे मोबाइल डिवाइस पे क्लिक करना होगा। अब इसके बाद आपको अपने फोन के होम स्क्रीन का पासवर्ड डाल देना है। दोस्तों आपको यहां पे तीन ऑप्शन मिलेंगे, ठीक है। पहला कॉन्टैक्ट एंड कॉल हिस्ट्री, दूसरा अदर सिस्टम ऐप डेटा, और जो तीसरा है third party app and data, ठीक है। गाइस आप यहां से इन तीनों चीजों का बैकअप क्रिएट कर सकते हो। जो आपके कॉन्टैक्ट नंबर है, मैसेज है, कॉल हिस्ट्री है, आप उसका डेटा बैकअप बना सकते हो बहुत ही आसानी से। सिंपली आपको यहाँ पे बैकअप पे क्लिक करना होगा, आपका इन तीनों चीजों का बैकअप क्रिएट हो जाएगा ऑटोमेटिक, ठीक है। इस तरह गाइस आप कॉन्टैक्ट नंबर का बैकअप क्रिएट कर सकते हो, जितने भी आपके फोन में एप्लीकेशन है उनके डेटा का बैकअप क्रिएट कर सकते हो, जितने भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन है उनके डेटा का भी बैकअप आप क्रिएट कर सकते हो। सिर्फ आपको यहाँ पे बैकअप पे क्लिक करना होगा और इनका बैकअप क्रिएट हो जाएगा। दोस्तों आपको इतना काम फोन को Reset या फॉर्मेट करने से पहले करना होगा। अगर गाइस आप इसको नहीं करोगे और अपने फोन को फॉर्मेट कर दोगे, Reset कर दोगे, तो दोस्तों आप अपने Deleted data को कभी भी वापस नहीं ला पाओगे। अगर आप इन चीजों को कर लोगे तो आप बहुत ही आसानी से अपने Deleted data को फोन को फॉर्मेट या Reset करने के बाद वापस ला सकते हो, ठीक है। गाइज उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दो यार। चैनल पे नया है चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि मैं ऐसे ही नए नए एप्लीकेशन रिलेटेड, नए नए ट्रिक्स रिलेटेड वीडियो बनाता रहता हूँ। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।